अस्सलाम वालेकुम। आज हमने फ़र्स्ट ईयर फ़िज़िक्स का सेकेंड चैप्टर का थर्टीनथ लेक्चर स्टडी करना है, ट्वेल्थ लेक्चर स्टडी करना है, जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट या vector product की कैरेक्टरिस्टिक्स। ठीक है, लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था कि क्रॉस प्रोडक्ट होता क्या है और ये इसका फार्मूला क्या होता है और इसका ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए के दरमियान में आपस में क्या रिलेशन होता है। तो आज हम उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे। तो थोड़ा सा हम रिव्यू ले लें, अगर उसका फार्मूला अगर हम जहन में रखें कि ए क्रॉस बी अगर हमने मालूम करना है तो वो किसके बराबर था, ए की मैग्नीट्यूड और बी की मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट ले लेंगे, फिर sine of the angle between them, उनके दरमियान जो एंगल है उसके साथ साइन का फंक्शन वैल्यू मालूम करेंगे। अब ये जो पार्ट है ये मैग्नीट्यूड पार्ट है, ये क्या है बेटा, हमने कहा था कि ए जब दो वेक्टर को क्रॉस प्रोडक्ट के ज़रिए मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट भी वेक्टर क्वांटिटी आएगी। क्या आएगी, वेक्टर क्वांटिटी आएगी, जिसमें अब हम क्या करेंगे कि ये मैग्नीट्यूड के साथ वेक्टर को क्या चाहिए होता है, डायरेक्शन। तो डायरेक्शन के लिए हम इसके साथ एन यूनिट वेक्टर को, किसको बेटा, एन यूनिट वेक्टर को मल्टीप्लाई कर देंगे। N unit vector is the vector which is, which gives the direction, which represents the direction normal to the plane, normal to the plane. किस प्लेन के नॉर्मल होती है, जिस प्लेन के अंदर ए और बी लाई कर रहे होते हैं बेटा। बात समझ आ गई। तो पता क्या चला कि ये जो आपका ए क्रॉस बी है उसका जो रिज़ल्ट है वो वेक्टर क्वांटिटी आती है, ये उस वेक्टर क्वांटिटी की मैग्नीट्यूड होती है और ये उसकी क्या होती है बेटा, डायरेक्शन होती है। ठीक है बेटा, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन मिलके वेक्टर बनाती हैं बेटा, सही। अब देखो कि फिर हमने कहा था कि <clears throat> इसको हमने इस तरह भी लिखा था कि A cross B is equal to A cross B की magnitude into N unit vector. याद है ये बात कि इस वाले को हमने क्या कहा था, मैग्नीट्यूड है, तो मैग्नीट्यूड को हम इस तरह लिखते होते हैं मॉड की फॉर्म में, ठीक है। और ये एन यूनिट वेक्टर है बेटा, ये डायरेक्शन है, मैग्नीट्यूड इनटू डायरेक्शन बेटा, ये क्या बन जाएगा, वेक्टर बन जाएगा। और इस वेक्टर की जो डायरेक्शन होगी वो नॉर्मल टू द प्लेन. हमने कहा था अगर इस प्लेन के अंदर बोर्ड के बोर्ड पर हमने वेक्टर्स ड्रॉ किए हुए हैं तो उसकी डायरेक्शन, प्रोडक्ट की डायरेक्शन आउटवर्ड होगी या इनवर्ड होगी। तो फिर हमने उनको डिफरेंट डायरेक्शंस के ज़रिए रिप्रेजेंट किया था यूनिट वेक्टर के ज़रिए बेटा, याद है। तो फिर हमने एक बात कही थी कि A cross B is equal to negative of B cross A, ठीक है। ए क्रॉस बी बराबर होती है negative of B cross A के बेटा, ठीक है। तो और ये कहा था कि A cross B B cross A के बराबर नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि इनकी, अच्छा, इनकी मैग्नीट्यूड सेम होती है। इनकी क्या होती है बेटा, मैग्नीट्यूड सेम होती है, बट डायरेक्शन की जब बात करते हैं तो डायरेक्शन ऑपोजिट होती है। हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, एंड इसको एंड करते हैं, A cross B is equal to B cross A. अगर हम इनकी मैग्नीट्यूड्स ले लें तो वो क्या होंगे बेटा? इक्वल होंगे बेटा। बात समझ आ गई? अब ये और ये फ़र्क है इनमें बेटा। ये मैग्नीट्यूड की बात कर रहा है, यहाँ पे मैग्नीट्यूड का जिक्र, दोनों की मैग्नीट्यूड सेम होगी, ठीक है बेटा। और जब उनकी डायरेक्शन के मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन लग के वेक्टर्स बनेंगे तो फिर वो वेक्टर सेम नहीं होंगे, वो एंटी पैरेलल वेक्टर्स बनेंगे। क्या बनेंगे बेटा?
Anti parallel.
दोनों की डायरेक्शन क्या होगी? ऑपोजिट। दोनों की डायरेक्शन क्या होगी और मैग्नीट्यूड क्या होगी?
Opposite.
सेम। बेटा बात समझ आ गई? तो अब यही बातें अब हमने यहाँ पे इसको और भी अच्छे तरीके से करनी है। पहला जो प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे वो प्रॉपर्टी है बेटा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। वो क्या है बेटा? कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। यानी कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हम क्या पढ़ते थे, एक ए, ए और बी और बी ए को इंटरचेंज कर दें तो उसका ऑर्डर जो है इररेलेवेंट रहे, हमें उस ऑर्डर से कोई फ़र्क ना पड़े, ऑर्डर पहले जैसा रखें या बाद में चेंज कर दें उसके रिजल्ट पे कोई फ़र्क ना पड़े। ये होती है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो ऐसा यहाँ पे रह रहा है, ऑर्डर चेंज करने से कोई रिजल्ट पे फ़र्क पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा? पड़ रहा है कि डायरेक्शन क्या हो जाती है, ऑपोजिट हो जाती है। तो that's why there is the violation of the commutative law. यहाँ पे कम्यूटेटिव लॉ होल्ड नहीं करता, यहाँ पे कम्यूटेटिव लॉ की वायलेशन होती है बेटा। बात समझ आ गई? तो हम लिखते हैं violation of commutative law, violation of the commutative law. अब ज़रा देखो कि हम कहते हैं A cross B is equal to A B sine of theta into N unit vector, जो कि हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है और ये हमारे पास एन यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन है ए क्रॉस बी की बेटा। बात समझ आ गई इस तरह से बेटा, ठीक है। तो अब ज़रा देखो कि अगर हम बी क्रॉस ए ड्रॉ करें, ये कल मैंने बड़े डिटेल के साथ समझाया था आपको बेटा ये कैसे बनता है, याद है ना। तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा A B sine of theta into negative N unit vector, क्योंकि इसकी जो डायरेक्शन है वो कुछ इस तरह से बेटा, इसकी डाउनवर्ड डायरेक्शन होगी। अब अगर इसको पॉजिटिव कंसिडर कर रहे हैं तो इसको क्या करेंगे, नेगेटिव बेटा।
Negative.
तो ये बी क्रॉस ए की डायरेक्शन बनेगी, ये बी है और ये क्या है बेटा, ए है, तो ए बी से ए की तरफ बेटा एंगल बनेगा, यहाँ पे एंगल थीटा बेटा। बात समझ आ गई? तो अब ज़रा देखो कि ये क्या रिलेशन बन गया है। इसको नेगेटिव साइन है, ये नेगेटिव साइन यहाँ आ जाएगा। अब इस नेगेटिव उठा कर इधर लेके आ सकते हैं हम, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा minus B cross A Is equal to A B sine of theta n unit vector. हो सकता है, नहीं हो सकता ऐसे? ये नेगेटिव इधर आ सकता है या नहीं आ सकता? आ सकता है बेटा, पक्की बात है। अब देखो ये चीज़ किसके बराबर है, ए बी साइन थीटा, वो ए क्रॉस बी के बराबर है। यहाँ पे A B sine theta n unit vector ये माइनस बी क्रॉस ए के बराबर है, यानी कि राइट हैंड साइड दोनों की क्या है, इक्वल, तो लेफ्ट हैंड साइड भी दोनों की क्या होंगी, इक्वल होंगी बेटा।
इक्वल।
तो हम यही लिखेंगे from these two equations A cross B is equal to negative of B cross A, ये दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे नेगेटिव साइन के ज़रिए। बेटा बात समझ आ गई?
सर नेगेटिव है तो फिर क्यों?
हाँ, अब गौर से समझना, ये जो ए क्रॉस बी है, लेट्स सपोज ये है फाइव आई के बराबर, किसके बराबर बेटा?
फिर उसके नेगेटिव फाइव आई।
और यहाँ ये दोनों सेम लिखे हुए हैं, इसका मतलब ये फाइव आई तो ये भी समझ आ गई, ये इसके ये आपस में इक्वल हैं, यानी कि नेगेटिव बी क्रॉस ए की वैल्यू भी क्या है, five I unit vector, A cross B की वैल्यू भी क्या है, फाइव आई यूनिट वेक्टर।
फाइव आई।
तो ए क्रॉस बी और negative A B cross A की वैल्यूज़ दोनों की क्या हैं, सेम है, तो फिर ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, बात समझ आई या नहीं आई?
Equal.
मुश्किल बात तो नहीं कर दी हमने कोई। यहाँ से पता क्या चला कि इट इज़ द वायलेशन, यहाँ से पता चला कि वायलेशन हो रही है किसकी, कम्यूटेटिव लॉ की। क्यों वायलेशन हो रही है? Because A cross B is not equal to B cross A. बेटा बात समझ आ गई? तो this equation shows that the violation of the commutative law. बेटा बात समझ आ गई? अब हम दूसरी प्रॉपर्टी पढ़ते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है बेटा कि अगर हमारे पास हमने क्रॉस प्रोडक्ट लेना है, क्या बेटा क्रॉस प्रोडक्ट लेना किसका बेटा, परपेंडिकुलर वेक्टर्स का, किसका,
Perpendicular vector.
तो फिर क्या होगा, तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो मैक्सिमम आएगा। क्या आएगा बेटा, ज़रा देखिएगा कि आपका जो वेक्टर आएगा उसकी मैग्नीट्यूड क्या होगी, मैक्सिमम।
Maximum.
क्या होगी बेटा, मैक्सिमम रिजल्ट आएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं कैसे। तो इसको पूरा लिख दूँ, ये लेमन मैक्स लग रहा था पहले ऐसे ही। तो हमारे पास एक वेक्टर है ये और एक वेक्टर है ये। बेटा बात समझ आ गई? लेट्स सपोज कि ये ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है और इनके दरमियान एंगल कितना है बेटा, 90 डिग्री। अब ज़रा गौर से समझिएगा, हमने कहा था कि ये जो डायरेक्शन हम मालूम करते हैं ये राइट हैंड रूल के ज़रिए मालूम करते हैं। किसके ज़रिए?
Right hand.
वो यूज़ करना आता है ना राइट हैंड रूल कि फर्स्ट वेक्टर की डायरेक्शन में अपने फिंगर्स को खोल लें, उसको कर्ल करें into to along the smallest possible angle. क्या बेटा, स्मॉलेस्ट पॉसिबल एंगल की तरफ अपने फिंगर्स को कर्ल करें, दूसरे वेक्टर की तरफ। Thumb, erect thumb will indicate the direction of the product vector. बेटा बात समझ आ गई? तो अब ये दो वेक्टर परपेंडिकुलर वेक्टर्स हैं, अब इनका हमने क्या मालूम करना है, क्रॉस प्रोडक्ट मालूम करना है। हमने कह दिया कि मैक्सिमम रिजल्ट आएगा। क्या आएगा बेटा? मैक्सिमम रिजल्ट आएगा। अब देखो बेशक ये परपेंडिकुलर हों या ना हो तो इनकी मैग्नीट्यूड पे कोई फ़र्क पड़ता है? ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड पर और बी वेक्टर की मैग्नीट्यूड इंडिविजुअली कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वेक्टर की मैग्नीट्यूड उतनी ही रहेगी, इसकी वेक्टर की मैग्नीट्यूड भी उतनी ही रहेगी। तो उनका जो प्रोडक्ट है उसकी मैग्नीट्यूड डिपेंड कर रही होती है एंगल के ऊपर, साइन थीटा की वैल्यू के ऊपर। अब देखो ये जो फार्मूला है ना, ये जो फार्मूला है A cross B is equal to A B sine of theta n unit vector, n unit vector का मैग्नीट्यूड से कोई ताल्लुक नहीं है। ए, ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड फाइव न्यूटन है तो फाइव न्यूटन ही रहेगी, बी न्यूटन की वैल्यू सिक्स न्यूटन है तो सिक्स न्यूटन ही रहेगी बेटा। बात समझ आ गई? या जो भी है, तो यानी कि मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होती इंडिविजुअल वेक्टर्स की। तो प्रोडक्ट की मैग्नीट्यूड कैसे चेंज होती है, किस पर डिपेंड करती है? साइन थीटा की वैल्यू पर, कि ए और बी के दरमियान एंगल कितना है। बेटा बात समझ आ गई? तो उसकी मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करती है, ठीक है। अब ज़रा देखो कि जैसे जैसे साइन की फंक्शन की वैल्यू चेंज होती जाएगी वैसे वैसे प्रोडक्ट की वैल्यू भी चेंज होती जाएगी। अब ज़रा देखना कि बेटा कि अगर हम ये कहें कि A cross B is equal to A B sine of theta, sine of theta, theta is equal to 90 degree into n unit vector. N unit vector लिखना नहीं भूल जाना, ठीक है, बच्चे भूल जाते हैं एन यूनिट वेक्टर लिखना, ठीक है, यूनिट वेक्टर लिखना भूल जाते हैं। अब साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है? वन। साइन 90 डिग्री की वैल्यू क्या होती है बेटा? और ये वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू होती है, क्या होती है बेटा? साइन फंक्शन की और कॉस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है? प्लस वन। क्या होती है बेटा? और मिनिमम वैल्यू माइनस वन। बेटा बात समझ आ गई? यानी कि ये दोनों फंक्शन क्या करते हैं? ऑसिलेट करते हैं। क्या करते हैं बेटा? ऑसिलेट करते हैं from minus one to the plus one. यानी कि वैल्यू जो है माइनस वन से छोटी नहीं हो सकती और माइनस प्लस वन से बड़ी नहीं हो सकती। माइनस वन और प्लस वन के दरमियान यानी zero, zero point five, minus zero point five, इस तरह से वैल्यूज क्या होती रहती हैं बेटा? चेंज होती रहती हैं। तो साइन थीटा नाइन्टी की वैल्यू क्या आ गई? वन, जो कि मैक्सिमम वैल्यू है बेटा। तो अब ये क्या बन जाएगा? A cross B is equal to A B, ये क्या बन जाएगा? One into n unit vector. तो A B into n unit vector. बात समझ आ गई? अब देखो, अब जब इस तरह की कंडीशन आ जाती है तो फिर बेटा क्या होता है कि आपका प्रोडक्ट क्या होता है बेटा? मैक्सिमम, क्योंकि साइन 90 की वैल्यू क्या होती है बेटा? मैक्सिमम, क्योंकि प्रोडक्ट मैग्नीट्यूड तो इनके तो चेंज नहीं होते, इनके तो उतने ही रहेंगे, ये चेंज नहीं होंगे। प्रोडक्ट की वैल्यू चेंज कैसे होती है? फंक्शन की वैल्यू के, साइन फंक्शन की वैल्यू के साथ बेटा। बात समझ आ गई? नहीं आई तो पूछ लो बेटा। अब ज़रा देखो अब यहाँ से हमें कुछ और बातें भी सोचनी पड़ेंगी बेटा। क्या? कि जैसे कि हमारे पास हमने कुछ यूनिट वेक्टर्स को डिफाइन किया हुआ है, याद है? इस तरह से ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। वाई एक्सिस का यूनिट वेक्टर क्या होता है बेटा?
I
जे, और एक्स का क्या होता है बेटा?
J
आई, और बेटा जेड का क्या होता है? के। बेटा बात समझ आ गई? अब ये तीनों परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर्स हैं बेटा, तीनों क्या हैं?
perpendicular
परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर्स हैं बेटा, समझ आ गई? तो अब ज़रा देखिएगा इनके रिजल्ट्स क्या आएंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक साइकिल आपको बताता हूँ। साइकिल चलो मैं बना बताने से पहले आपको यहाँ मैं कुछ लिखता हूँ, ठीक है बेटा। अब ये मैंने कुछ बातें लिखी हैं यहाँ पे जो कि वेरी इंपॉर्टेंट हैं, एम सी क्यू इस एतबार से भी और न्यूमेरिकल के एतबार से भी बेटा। अब ज़रा देखो कि आई और जे का क्रॉस प्रोडक्ट लें, आई और जे का क्रॉस प्रोडक्ट लें, इनकी मैग्नीट्यूड क्या आएगी? वन। क्यों? इसकी मैग्नीट्यूड भी वन, इसकी मैग्नीट्यूड भी one, multiply one multiply one, one, इसके साथ वन आ गया। और साथ में क्या आता होता है? यूनिट वेक्टर। क्या आता होता है बेटा? Unit vector. यूनिट वेक्टर यहाँ पे क्या आ गया? के। अब ये कैसे आता है ज़रा देखना। आई के, के एक्सिस कैसे है इस डायरेक्शन में बेटा, ठीक है। अब ज़रा देखना, आई की डायरेक्शन में आपने फिंगर को खोल लिया है और उसको कर्ल करवाया toward the J. Thumb will indicate the direction of the unit vector बेटा। यूनिट वेक्टर किस तरफ है? बाहर की तरफ, तो वो क्या है बेटा? के यूनिट वेक्टर बेटा। बात समझ आ गई? अच्छा, ये तो आप राइट हैंड रूल लगा के चेक कर सकते हैं बेटा, लेकिन अब आपको मैं एक आसान तरीका बता देता हूँ, वो क्या है। आप एक साइकिल बना लें। क्या बना लें बेटा? ये साइकिल बना लिया आपने, ठीक है। इसके तीन पार्ट बना लें, ठीक है। ये आई यूनिट वेक्टर है, ये जे यूनिट वेक्टर है और ये क्या है बेटा? के यूनिट वेक्टर। और इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस तरह साइक्लिक करते हैं, साइकिल बना लें। समझ आ गई? अब ज़रा देखना, आई और जे का क्रॉस प्रोडक्ट लोगे तो आंसर क्या आएगा? बात समझ आ गई? जे और के का क्रॉस प्रोडक्ट लोगे तो आंसर क्या आएगा? बात समझ आ गई? और के और आई का क्रॉस प्रोडक्ट लोगे तो आंसर क्या आएगा? बात समझ आ गई? मुश्किल बात तो नहीं कर दी हमने, कोई काम आसान हो गया मुश्किल?
आसान।
अच्छा, अब देखो, हम ये नहीं कह सकते कि I cross J is equal to J cross I. क्यों नहीं कह सकते?
नीचे इक्वल हो जाएगा।
हाँ, क्यों? Because cross product is not come, does not obey the commutative law. ये आपस में इक्वल नहीं होती, ये कम्यूटेटिव लॉ को ओबे नहीं करते बेटा। बात समझ आ गई? तो फिर ये इक्वल नहीं हो सकता। तो फिर ये नेगेटिव, अगर ये के के बराबर है तो ये माइनस के के बराबर आंसर आएगा इसका। बात समझ आ गई? ये वाली बनेगी। अब ज़रा देखना, हम राइट हैंड रूल के ज़रिए चेक करते हैं। तो जे क्रॉस आई, इसका उलट किया हमने, तो जे Cross I direction is inward, पहले क्या थी? आउटवर्ड, तो डायरेक्शन उसका नेगेटिव वेक्टर आएगा। तो बेटा बात समझ, माइनस के। अब इसके ज़रिए समझते हैं। अब हम अगर इस, इस डायरेक्शन के ऑपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो हमारे पास रिजल्ट्स नेगेटिव आएंगे। क्या आएंगे बेटा? अब देखो ज़रा, जे क्रॉस आई, अब हम साइकिल के उलट चल रहे हैं, साइकिल क्या चल रहे हैं बेटा? तो फिर रिजल्ट का साइन भी क्या हो जाएगा? उलट। जे क्रॉस आई का आंसर क्या आएगा? के तो आएगा लेकिन उसका नेगेटिव आएगा। क्या आएगा बेटा? बात समझ आ गई? अब देखो जे क्रॉस के का आंसर क्या आएगा? आई तो आएगा लेकिन उसका नेगेटिव। बात समझ आ गई बेटा? इसी तरह के, आई क्रॉस के का आंसर जे तो आएगा लेकिन उसका नेगेटिव बेटा। बात समझ आ गई? कोई बात यहाँ तक मुश्किल लगी हो ज़रा पूछ लो। अब यहाँ पे हम कुछ एक बात करते हैं, करने लगे हैं कम्यूटेटिव लॉ में। कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं, एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जहाँ पे कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर जाता है क्रॉस प्रोडक्ट में भी। वो केस कौन सा है बेटा, ज़रा देखते हैं। अब हम देखते हैं कि पैरेलल प्रोडक्ट, पैरेलल वेक्टर्स का अगर हम क्रॉस प्रोडक्ट लें तो फिर क्या रिजल्ट्स आते हैं। तो अब ज़रा देखिएगा कि हम ये फंक्शन जो प्रोडक्ट ले रहे हैं हम, ये किस पे डिपेंड कर रहा है? ये डिपेंड कर रहा है कि हमारा साइन फंक्शन की वैल्यू क्या आती है, ठीक है। जैसे कि परपेंडिकुलर वेक्टर्स में हमने कहा था कि साइन फंक्शन की 90 की वैल्यू 1 है जो कि मैक्सिमम वैल्यू है, तो प्रोडक्ट भी हमारा क्या आया था? मैक्सिमम। अब जहाँ पे साइन फंक्शन की वैल्यू मिनिमम आएगी या ज़ीरो आएगी तो प्रोडक्ट की मैग्नीट्यूड भी क्या हो जाएगी? ज़ीरो, ठीक है। तो फिर हम ये कहेंगे क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट है तो इसका रिजल्ट हमेशा क्या आएगा? वेक्टर क्वांटिटी आएगी। तो ऐसी वेक्टर क्वांटिटी, ऐसा वेक्टर आएगा जिसकी मैग्नीट्यूड क्या होगी? ज़ीरो। क्या होगी? ज़ीरो। तो ऐसा वेक्टर का क्या नाम होता है बेटा? नल वेक्टर या ज़ीरो वेक्टर, ठीक है। तो पैरेलल वेक्टर्स का अगर हम क्रॉस प्रोडक्ट लें तो वो क्या आता है बेटा? नल वेक्टर। क्या आता है? नल वेक्टर। बेटा बात समझ आ गई? तो ज़रा देखिए कैसे। लेट्स सपोज कि हमारे पास ये एक वेक्टर है ए और ये एक दूसरा वेक्टर है बी, जो कि बेटा सेम डायरेक्शन में है, जिनके, जिनके दरमियान एंगल कितना है बेटा? ज़ीरो डिग्री एंगल बनता है। कितना एंगल बनता है? क्योंकि पैरेलल हैं। तो अब ज़रा देखिएगा, अगर हम इनका क्रॉस प्रोडक्ट लें तो क्या बन जाएगा? A cross B is equal to A B. इनकी मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होती बेटा, ठीक है, मैग्नीट्यूड सेम रहेगी। किस पे प्रोडक्ट की वैल्यू डिपेंड करती है बेटा? एंगल, साइन फंक्शन की वैल्यू पे डिपेंड करती है, क्योंकि एंगल कितना है बेटा? ज़ीरो डिग्री। तो फिर हमने क्या लिखा है? Zero degree into N unit vector बेटा, ठीक है। अब साइन ज़ीरो की जो वैल्यू होती है ना बेटा, वो ज़ीरो होती है। क्या होती है बेटा? तो अब ये ऐसा वेक्टर बन गया जिसकी मैग्नीट्यूड क्या है बेटा? ज़ीरो, और उसके साथ क्या लगा हुआ है? एक यूनिट वेक्टर। अब मैग्नीट्यूड तो ज़ीरो है, मैग्नीट्यूड है तो सही, ज़ीरो है, लेकिन उसके साथ क्या लग गया? एक यूनिट वेक्टर लग गया। तो ये क्या बन जाता है बेटा? नल वेक्टर, और उसको हम ओ ऊपर इस तरह से वेक्टर से रिप्रेजेंट कर देते हैं। बेटा बात समझ आ गई? नहीं आई तो फ़ौरन पूछ लो। अब ज़रा देखो, तो ये नल वेक्टर का कंसेप्ट समझ आ गया, पैरेलल वेक्टर की क्रॉस प्रोडक्ट आपको समझ आ गई। अब मैं यहाँ पे काम करता हूँ, वो काम ये है, अब मैं बी क्रॉस ए मालूम करता हूँ। क्या मालूम करता हूँ बेटा? बी क्रॉस ए। क्या मालूम करता हूँ? बी क्रॉस ए। अभी हमने क्या मालूम किया है? तो बी क्रॉस ए के लिए बी ए साइन, अब क्या एंगल चेंज हो जाएगा? एंगल तो वही रहेगा क्योंकि दोनों पैरेलल हैं, इंटू एन यूनिट वेक्टर। तो साइन ज़ीरो फिर ज़ीरो, तो पूरा फंक्शन क्या हो जाएगा? Zero into n unit vector which is equal to zero. अब देखो ज़रा नल वेक्टर आ गया, ए क्रॉस बी का आंसर भी वही और बी क्रॉस ए का आंसर भी वही, तो फिर हमें पता क्या चल गया, इस केस में तो कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर रहा है। बात समझ आ गई? तो मैंने इसलिए कहा था कि यहाँ पे कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं, केस है जो कि जिस दर कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर जाता है। कब? जब आप दो पैरेलल वेक्टर्स का प्रोडक्ट लेते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट, तब आपका कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर जाता है। जब आप दो एंटी पैरेलल वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं तब भी आपका कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर जाता है। एंटी पैरेलल्स में एंगल कितना बनता है बेटा? 180 डिग्री। कितना बनता है बेटा? 180 डिग्री। तो ये ए वेक्टर ये है और बी वेक्टर इसके बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में है बेटा, इनके दरमियान एंगल कितना बनेगा? 180 डिग्री। तो साइन 180 डिग्री की वैल्यू भी क्या होती है बेटा? ज़ीरो। बात समझ आ गई? तो तब भी क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड ज़ीरो हो जाएगी और साथ में एन यूनिट वेक्टर लग जाए, फिर भी क्या आएगा आपका? नल वेक्टर आएगा बेटा। तो ए क्रॉस बी लेंगे तब भी null vector, B cross A लेंगे तो तब भी नल वेक्टर आएगा। तो बेटा फिर क्या कहेंगे कि हमारा कम्यूटेटिव लॉ क्रॉस प्रोडक्ट में भी होल्ड कर जाता है, बट इन रेयर केसेस, बहुत ही कम केसेस में। केस कौन सा है? जब आप क्या ले रहे होते हैं बेटा, पैरेलल वेक्टर का प्रोडक्ट और एंटी पैरेलल वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट। वैसे जनरली कम्यूटेटिव लॉ होल्ड नहीं करता। हम जो लॉ बनाते हैं वो जर्नल बनाते हैं जो हर जगह वैलिड होता है। जो कुछ कुछ एक्सेप्शंस होती हैं तो फिर हम उनको निगलेक्ट कर देते हैं। क्या करते हैं बेटा? तो यहाँ पे एमसीक्यू है कि commutative law holds in cross product when the product जो होने वाले वेक्टर्स हैं वो पैरेलल हों या एंटी पैरेलल हों, तब तो होल्ड करता है, अदरवाइज और किसी केस में होल्ड नहीं करता बेटा। बात समझ आ गई? ये बात याद रहेगी या आप लिख लेंगे साइड पे ना बेटा, लिखते जाएंगे तो आपको याद रहेगा, नहीं तो कल भूल जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे हम कुछ बातें सीखते हैं। अब तो ज़रा देखो, ये हम दोबारा से वो एक्सिस ड्रॉ कर रहे हैं। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये क्या है बेटा, जेड एक्सिस। ये आई यूनिट वेक्टर है, ये जे यूनिट वेक्टर है और ये के यूनिट वेक्टर है बेटा, ठीक है। अब हम पैरेलल वेक्टर्स की बात कर रहे हैं। यहाँ पे एक और हम वो बना लेते हैं कोऑर्डिनेट सिस्टम।
अब इनकी क्योंकि डायरेक्शन सेम है तीन, तीनों एक्सिस की, तो ये तीनों एक्सिस एक दूसरे क्या हैं बेटा, पैरेलल हैं। तो ये भी आई यूनिट वेक्टर, ये जे यूनिट वेक्टर और ये के यूनिट वेक्टर बेटा, बात समझ आ गई। तो अब हम इनका पैरेलल वेक्टर्स का प्रोडक्ट लेते हैं। क्या लेते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं। तो I cross I is equal to J cross J is equal to K cross K always equal to the null vector, always equal to the null vector बेटा, बात समझ आ गई। अगर हम इसको इस तरह कर लें कि I cross I, J cross J, K cross K is equal to zero करना हो तो फिर क्या करेंगे, ज़ीरो उसकी क्या होती है बेटा, मैग्नीट्यूड क्या होती है। अगर मैं इस तरह लिखेंगे तो नल वेक्टर आएगा क्योंकि ये वेक्टर फॉर्म है। कौन सी फॉर्म बेटा, अगर हम इसकी मैग्नीट्यूड फॉर्म लिख लें तो फिर इसका आंसर क्या आएगा, ज़ीरो आएगा बेटा। बात समझ आ गई। ज़ीरो से क्या होती है, मैग्नीट्यूड, तो हम मैग्नीट्यूड फॉर्म में लिखेंगे इसको इस तरह से। कोई बात यहाँ तक मुश्किल लगी हो ज़रा पूछ लो बेटा। अब हम बात करते हैं, हमने एंटी पैरेलल की बात कर ली और पैरेलल की बात कर ली, ये हमारी तीसरी प्रॉपर्टी थी, एंटी पैरेलल वाली चौथी प्रॉपर्टी थी बेटा। सारा काम वही करेंगे, ये डायग्राम बनाएंगे, एंगल कितना पुट करेंगे 180 डिग्री, साइन 180 की वैल्यू क्या होती है बेटा, ज़ीरो, तो तमाम फंक्शन क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो फिर वो एन यूनिट वेक्टर लगा हुआ साथ उसके, तो ज़ीरो के साथ जब एन यूनिट वेक्टर लगता है तो वो एक नल वेक्टर बन जाता है। क्या बन जाता है बेटा, नल वेक्टर बन जाता है, ठीक है।